बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियाँ निबंध व कक्षा आठ में हिंदी विषय में बुक वसंत तीन से बस की यात्रा व्यंग्य भाग दो।
आज हम हमारी पाठ्य पुस्तक वसंत के अध्याय तीन हिमालय की बेटियाँ में नदियों के बारे में पढ़ेंगे। यह हिमालय की बेटियाँ जो निबंध है, यह श्री नागार्जुन द्वारा लिखा गया प्रसिद्ध निबंध है। नागार्जुन का मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र था। फक्कड़पन और घुमक्कड़ी प्रवृत्ति इनके जीवन की मुख्य विशेषताएँ रही हैं। बच्चों, इस अध्याय के अंदर हम पढ़ेंगे कि लेखक ने नदियों को माँ का स्वरूप माना है। लेखक कहता है कि जब मैं इनमें डुबकियाँ लगाता हूँ तो मुझे ऐसा अनुभव होता है जैसे मैं अपनी माँ की गोद में खेल रहा हूँ और लेखक ने इन नदियों के प्रति अपार श्रद्धा और आदर का भाव प्रकट किया है। तो देखते हैं, शुरू करते हैं हम। अभी तक मैंने उन्हें दूर से देखा था, बड़ी गंभीर शांत अपने आप में खोई हुई लगती थी। लेखक कहता है नदियों के बारे में कि अभी तक तो मैंने इन नदियों को सिर्फ़ दूर से ही देखा था तो बड़ी गंभीर और शांत, क्योंकि नदियाँ जब समतल मैदानों में आ जाती है, उनका जो विस्तार हो जाता है तो बहुत ही शांत हो जाती हैं। संभ्रांत महिला की भांति, संभ्रांत का अर्थ होता है बच्चों सभ्य या शिष्ट, यानी कि वो नदियाँ समतल मैदानों में कैसी लगती हैं? संभ्रांत यानी कि बहुत ही सभ्य और शांत लगती हैं। संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थी। उनके प्रति मेरे दिल में आदर और श्रद्धा के भाव थे। श्रद्धा का अर्थ होता है बच्चों भक्ति, या नदियों के प्रति उनके मन में कैसे भाव थे? श्रद्धा और आदर के। माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता। जैसे एक माँ की गोद में उसका बच्चा खेलता है, वैसे ही मैं इन नदियों में डुबकियाँ लगाता था, तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मैं अपनी माँ की गोदी में खेल रहा हूँ। परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थी। लेखक कहता है जब हिमालय पर गया तो मैंने नदियों का अलग ही स्वरूप देखा। एक तो समतल मैदानों में देखा तो वहाँ गंभीर और शांत थी, लेकिन लेखक कहता है जब मैं ऊपर गया तो उन नदियों का स्वरूप अलग ही था। मैं हैरान था कि यही दुबली पतली गंगा, यही यमुना, यही सतलुज समतल मैदानों में उतरकर विशाल कैसे हो जाती है। देखो बच्चों, चित्र में पहाड़ से नदियाँ जब निकल रही है तो छोटी-छोटी धाराओं के रूप में उछलती कूदती ऐसा लगता है जैसे विभिन्न स्वरों में गीत गाती हुई जा रही है। जैसे छोटी बच्ची होती है, उसका बचपन होता है, इठलाती हुई फुदकती हुई। तो नदियों का स्वरूप पहाड़ से कैसा दिखा उनको ऊपर जाने पर? एकदम दुबली पतली और चंचल।
आगे देखो, इनका उछलना और कूदना, खिलखिलाकर लगातार हंसते जाना, इनकी यह भावभंगी, भावभंगी कहते हैं बच्चों विभिन्न स्वरूप। इनका यह उल्लास, उल्लास का अर्थ होता है खुशी, यानी लेखक कहता है कि जब मैंने ऊपर जाके देखा तो इनका उछलना, कूदना, खिलखिलाकर लगातार हंसते जाना, इनके जो विभिन्न स्वरूप है, इनकी खुशी जो है वो उन समतल मैदानों में जाकर के न जाने कहाँ गायब हो जाती है। मैदान में जाकर किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतूहल और विस्मय नहीं होता है। कौतूहल को कहते हैं बच्चों जिज्ञासा, विस्मय, आश्चर्य, यानी कि लेखक को आश्चर्य होता है कि जब मैं किसी सुंदर लड़की को या फूल की छोटी सी कली जो होती है उसको देखता हूँ तो मेरा ध्यान उसमें अटक जाता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ये जो नदियाँ हैं इनकी बाल लीलाएं हैं। बाल लीला यानी कि बचपन के खेल, क्योंकि नदी जब हिमालय से रिस रिस कर निकलती है, छोटी छोटी धाराओं में उछलती कूदती लहराती हुई आती है, तो इसकी जो बाल लीला है, इसके जो बचपन के खेल हैं, वो मुझे बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित करते हैं। इतना तो कोई बालिका या कली भी नहीं करती। आगे देखो, कहाँ ये भागी जा रही हैं, वह कौन लक्ष्य है जिसने इन्हें बेचैन कर रखा है। अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी अगर इनका हृदय अतृप्त ही है तो वह कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा। अतृप्त का अर्थ होता है बच्चों प्यासा। अब लेखक कहता है कि हिमालय तो अपने आप में बहुत ही विराट और विशाल है, इनको हिमालय से की हिमालय की जो बर्फ है उसी से तो बूंद बूंद पिघल कर ये नदियां बनी हैं। तो ये नदियां जब हिमालय के पास रहकर भी अतृप्त है, यानी कि उतना स्नेह मिल रहा है हिमालय का, फिर भी वो प्यासी है, न जाने किसकी तलाश में वो भागी ही जा रही है, आगे बढ़ती ही जा रही हैं। बर्फ जली नंगी पहाड़ियां, बर्फ जली का अर्थ होता है बच्चों बर्फ से ढकी हुई। छोटे छोटे पौधों से भरी घाटियां, बंधुर अधित्यकाएं, बंधुर यानी मुकुट, अधित्यकाएं पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि। सरसब्ज उपत्यकाएं, सरसब्ज का अर्थ होता है हरी भरी, उपत्यकाएं घाटियां, ठीक है। ऐसा है इनका लीला निकेतन। लीला निकेतन यानी लीला करने का घर। लेखक कहता है नदियां जो है उनका जो घर है वो कैसा है, बर्फ जली नंगी पहाड़ियां, बर्फ से ढकी हुई पहाड़ियां हैं और मुकुट के समान पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि है।
सरसब्ज उपत्यकाएँ यानी कि हरी भरी घाटियाँ, ये सब क्या है? इनका खेलने का घर है, यानी नदियों का जो बचपन है वो इनमें ही निकलता है। खेलते खेलते जब ये जरा दूर निकल जाती हैं तो देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफेदा, कैल के जंगलों में पहुंचकर शायद इन्हें बीती बातें याद करने का मौका मिल जाता होगा। लेखक कहता है कि जब ये नदियाँ बह करके जंगलों में चली जाती हैं तब उनको पहाड़ के ऊपर वाली ये जो घाटियाँ हैं, समतल भूमि है, हिमालय है, वो जो ऊपर वाला उनका जो खेलने का घर है वो अवश्य ही याद आता होगा। कौन जाने बुढ़ा हिमालय अपनी इन नटखट बेटियों के लिए कितना सिर धुनता होगा। सिर धुनना, पश्चाताप करना, यानी कि जैसे कोई पिता की आंखों के सामने बच्चियां खेल रही हो, खेलते खेलते जैसे घर से बहुत दूर निकल जाती है तो पिता कैसे चिंतित होता है, वैसे ही हिमालय को छोड़ करके जब ये नदियां बहती बहती आगे जंगलों में चली जाती है तो हिमालय भी जो है वो सिर धुनता होगा, यानी पश्चाताप करता होगा, उनके लिए चिंतित होता होगा कि मेरी बेटियां न जाने कहाँ चली गईं। बड़ी बड़ी चोटियों से जाकर पूछे तो उत्तर में विराट मौन के सिवाय उनके पास और रखा ही क्या है। मौन यानी चुपचाप, यानी उन पहाड़ियों का के पास भी उसका कोई भी उत्तर नहीं है, क्योंकि नदियां जो है उनका तो स्वभाव ही है बहते जाना, और ये बहते बहते कहाँ जाकर के मिल जाती हैं? समुद्र में। आगे देखिए, सिंधु और ब्रह्मपुत्र ये दो ऐसे नाम हैं जिनके सुनते ही रावी, सतलुज, व्यास, चनाब, झेलम, काबुल, कपिशा, गंगा, यमुना, सरयू, गंडक, कोसी आदि हिमालय की छोटी बड़ी सभी बेटियां आंखों के सामने नाचने लगती है। यानी हिमालय की जो बड़ी बेटियां हैं दोनों किसको बताया है? सिंधु और ब्रह्मपुत्र को। ये दोनों क्या है? महानदियां हैं, और इनके साथ इन छोटी छोटी नदियों नदियों के चित्र जो है वो भी आंखों के सामने आ जाते हैं। वास्तव में सिंधु और ब्रह्मपुत्र स्वयं कुछ नहीं है। दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद न जाने कब से इकट्ठा हो होकर इन दो महानदों के रूप में समुद्र की ओर प्रवाहित होती रही है। प्रवाहित का अर्थ है बच्चों बहना। लेखक कहता है कि ये जो है सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदियां जो हैं ये इस हिमालय के हृदय से पिघला हुआ यानी कि बर्फ जो है उसको जैसे पिघलने में थोड़ा समय लगता है तो एक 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 बूंद करके वो धीरे धीरे बर्फ पिघलती है और विभिन्न धाराओं के रूप में नदियों का स्वरूप बनाती है। तो हिमालय को क्या बताया है? पिता, यानी इस दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद जो है, यानी कि उनका जो स्नेह है हिमालय का, उसी से क्या है ये नदियां बनी हैं और वो बहती हुई समुद्र की ओर प्रवाहित हो रही, यानी कि समुद्र की ओर बह रही है। कितना सौभाग्यशाली है वह समुद्र जिसे पर्वतराज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ पकड़ने का श्रेय मिला। श्रेय का अर्थ होता है बच्चों, किसी काम के लिए मिलने वाला यश, यानी वह समुद्र कितना सौभाग्यशाली है जो हिमालय की जो पुत्रियाँ हैं वो हिमालय से निकल करके बहते बहते इस समुद्र में जाकर के मिल जाती है। आगे देखिए, जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा उनके ख्याल में शायद ही यह बात आ सके कि बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेला करती हैं। बच्चों, लेखक कहता है जिन्होंने इन्हें समतल मैदानों में देखा है वो इस चीज़ को कभी नहीं समझ सकते कि हिमालय जो है उसकी गोद में ये बच्चियाँ बनकर, यानी हिमालय की बर्फ़ जो है वो पिघल पिघल कर छोटी-छोटी धाराओं में इठलाती हुई, बलखाती हुई, इधर उधर लहराती हुई नदियाँ जो हैं ऐसी लगती हैं जैसे हिमालय की गोद में ये बच्चियाँ खेल रही हों। तो जिस व्यक्ति ने इनका ये स्वरूप नहीं देखा है वो इस बात को नहीं समझ सकता। लेखक जब खुद गए हिमालय पर तब उन्होंने नदियों का ये स्वरूप देखा और उन्होंने उनके लिए लिखा। माँ बाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले ना हो। आकर्षक का अर्थ होता है बच्चों मन को, सॉरी, अपनी ओर खींचने वाला। आकर्षक का अर्थ क्या होता है बच्चों? अपनी ओर खींचने वाला, यानी जो वहीं रहने वाले लोग हैं, वहीं के जो निवासी हैं, उनके लिए हो सकता है उन, इनका, इन नदियों का वो स्वरूप इतना आकर्षक ना हो, लेकिन जिन्होंने समतल मैदानों में उसको देखा है उनके लिए जो पहाड़ से जो धाराएं बहती हैं उछलती कूदती हुई, उनके लिए जो रूप है बहुत ही आकर्षक है। लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ वह रूप कि हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती है। लुभावना का अर्थ होता है बच्चों मन को भाने वाला, यानी लेखक को वो दृश्य कैसा लगा? लुभावना। हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद, दामाद कहते हैं बच्चों जवाई को, और झिझक का अर्थ होता है शर्म। लेखक कहता है कि मुझे वो दृश्य इतना लुभावना लगा, इतना सुंदर लगा कि लेखक ने हिमालय को ससुर की उपमा दे दी और समुद्र को क्या बना दिया उसका दामाद। जैसे पिता के घर से बेटियां विदा होकर के अपने पति के घर जाती हैं, वैसे ही हिमालय को छोड़ करके वो नदियां बहती हुई समुद्र में मिल जाती है। तो समुद्र क्या बना उसका? जवाई, यानी कि दामाद। और हिमालय क्या है? हिमालय उसका ससुर। आगे देखो, कालिदास के विरही यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था, वेत्रवती नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना। प्रतिदान का अर्थ होता है वापस करना, और यक्ष कहते हैं बच्चों कुबेर का सेवक, यानी कुबेर को आप जानते हो धन के देवता कुबेर हैं, और धन की रक्षा के लिए जो सेवक नियुक्त किए हुए होते हैं उन्हें कहते हैं यक्ष। तो महाकवि कालिदास ने अपने जो महाकाव्य है मेघदूतम उसके अंदर ये वर्णन किया है। तो बच्चों उस वर्णन से पहले मैं आपको एक रोचक घटना बताना चाहती हूँ कि कालिदास से महाकवि कालिदास तक का जो सफ़र है, जो एक घटना है, वो क्या थी, हम, मैं आपको बताती हूँ। कालिदास जी जो थे वो पहले कवि नहीं थे, वो बहुत ही मूर्ख थे। विद्योत्तमा नाम की एक महिला थी, बहुत ही विदुषी थी, कोई भी शास्त्रार्थ में उसको हरा नहीं पाता था। तो विद्योत्तमा ने यह शर्त रखी थी कि जो मुझसे अधिक विद्वान होगा मैं उसी से विवाह करूंगी। तो आसपास के अनेक पंडित विद्वान आए, उससे शास्त्रार्थ किया, लेकिन वो हार गए। अब अपने अपमान का बदला लेने के लिए उन्होंने ये तय किया कि हम इस विद्योत्तमा का जो विवाह है वो किसी महामूर्ख से कर देंगे। उन्होंने षड्यंत्र रचा और वो एक मूर्ख की तलाश में निकल पड़े। उन्होंने देखा कि थोड़े दूर निकले तो देखा कि एक पेड़ पर एक व्यक्ति बैठा है और उसी डाली को काट रहा है जिस पर वो बैठा है। तो स्वाभाविक है जब उस डाली को काटेगा तो डाली कटेगी और वो नीचे गिर पड़ेगा, तो इससे ज़्यादा मूर्ख कौन होगा। वो पंडित क्या है, कालिदास जी को नीचे उतार लाए और उनसे ये कहा कि हम आपका विवाह जो है वो एक बहुत ही सुंदर और बुद्धिमती नारी के साथ करेंगे, लेकिन शर्त यह है कि आप मौन रहेंगे, आप बिल्कुल भी नहीं बोलेंगे। कालिदास जी तैयार हो गए। अब कालिदास जी को सभा में ले जाया गया और ये कहा गया कि ये बहुत बड़े विद्वान हैं, आज इनका मौन व्रत है, ये बोलेंगे नहीं, ये इशारों में ही बातें करेंगे, आपको भी जो सवाल पूछना है वो इशारों में ही पूछिए। तो विद्योत्तमा ने कहा चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो विद्योत्तमा ने शास्त्रार्थ शुरू किया। विद्योत्तमा ने कहा, पहले उंगली दिखाई, इशारा किया कि ब्रह्म एक है। अब कालिदास जी तो मूर्ख थे, उनको तो समझ नहीं आया। उन्होंने उन्होंने जब उंगली दिखाई तो कालिदास जी को लगा कि ये ऐसा कहना चाह रही है कि मैं तेरी एक आंख फोड़ दूंगी। उनको आया क्रोध, उन्होंने दो उंगलियां दिखाई और क्या कहा, मन ही मन क्या सोचा, मैं तेरी दोनों आंखें फोड़ दूंगा, यानी तू मेरी आंख एक आंख फोड़ेगी तो मैं तेरी दोनों आंखें फोड़ दूंगा। तो अब वो इशारा तो कर दिया। अब पंडितों ने क्या किया, उस स्थिति को संभाला और कहा कि ब्रह्म जो है उसके दो स्वरूप हैं, प्रकृति और पुरुष। तो विद्योत्तमा संतुष्ट हो गई। अगला विद्योत्तमा ने ऐसे पंजा दिखाया पूरा, ठीक है। तो विद्योत्तमा का अर्थ, कहने का अर्थ ये था कि प्रकृति जो है वो पांच तत्वों से मिलकर के बनी है। तो अब कालिदास जी को लगा ये तो मुझे थप्पड़ दिखा रही है। जैसे उसने पंजा दिखाया उसको लगा कि ये तो मुझे थप्पड़ दिखा रही है। उनको फिर क्रोध आया, उन्होंने इशारा किया और मुक्का दिखाया। क्या दिखाया बच्चों? मुक्का, कि तू मुझे थप्पड़ मारेगी तो मैं तुझे मुक्का मारूंगा। फिर जो पंडित थे उन्होंने कहा स्थिति को संभालते हुए कि ये कह रहे हैं कि प्रकृति पांच तत्वों से बनी है, लेकिन उनकी सार्थकता उनके एक रहने में है, यानी उनके मिलने पर होती है। तो विद्योत्तमा को लगा ये तो बहुत बड़े विद्वान है और उसका विवाह जो है कालिदास जी से हो गया। अब विवाह के बाद विद्योत्तमा ने जब उनसे बातें करी तो उसको धीरे धीरे पता चल गया कि ये तो विद्वान है ही नहीं, मेरे साथ धोखा किया है। तो उन्होंने विद्योत्तमा ने क्या किया, उनको अपमानित करके सीढ़ियों से धक्का दे करके गिरा दिया। अब कालिदास जी जब सीढ़ियों से नीचे गिरे तो उनको बहुत ही बुरा लगा, बहुत ही क्रोध भी आया। उन्होंने कहा, वो वहाँ से उठे और उन्होंने मन ही मन प्रण लिया कि जब तक मैं इस विद्योत्तमा से अधिक विद्वान नहीं बन जाता तब तक मैं इसको अपना मुख नहीं दिखाऊँगा। ऐसा कहकर वो वहाँ से चले गए और कठिन तप, साधना और अध्ययन कर करके वो महाकवि बन गए। तो उनके कवि से महाकवि बनने के पीछे ये घटना थी। तो उनका जो प्रसिद्ध ग्रंथ, प्रसिद्ध महाकाव्य है मेघदूतम, उसमें उन्होंने वर्णन किया है यक्ष के बारे में। यक्ष जो है, मैंने बताया आपको अभी, कुबेर का सेवक था। उसने अपने काम में क्या किया, लापरवाही करी, तो कुबेर को क्रोध आया और कुबेर ने उसको एक साल के लिए अपने राज्य से निष्कासित कर दिया, निकाल दिया। अब यक्ष जो है आषाढ़ के महीने में जब उसने बादलों को देखा तो उसको अपनी पत्नी की बहुत ज्यादा याद सताने लगी और उसने बादलों को ही क्या है अपना दूत बनाया और अपनी पत्नी के लिए संदेश भेजने के लिए बादलों से याचना करने लगा कि आप मेरी पत्नी तक मेरा संदेश भिजवा दीजिए। तो उस दौरान बीच में ही एक नदी का वर्णन आता है, वेत्रवती नदी। यानी उसने कहा बादलों को कि हे बादल, जब तुम जाओ तो रास्ते में वेत्रवती नदी आएगी और उस नदी पर क्या है आप बरस के जाना, यानी उसको अपना प्रेम जो है वो देते जाना। तुम्हारी वह प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी, यानी वह नदी जो है तुम्हारा जल पाकर के बहुत ही खुश होगी। प्रतिदान मतलब वापस देना। नदी से वाष्प बन करके बादल बनते हैं और बादल ही वापस बरस जाते हैं। तो जो जिस नदी की वजह से आपका स्वरूप है उसी पर वापस बरसते हुए जाना। यह बात इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई और सोचा कि शायद उस महाकवि को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। लेखक ने कहा कि जैसे मुझे नदियों का सजीव रूप पसंद है, वैसे ही महाकवि कालिदास को भी उनका सजीव रूप पसंद है। दरअसल जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शक्लों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है, यानी जिन्होंने इनका सही रूप देखा है, सचेतन यानी कि सजीव। जिन्होंने इन नदियों की अटखेलियां देखी है, समतल मैदानों में अलग अलग स्वरूप में देखा है, तो वो तो यही सोचेगा कि ये नदियां कितनी ही सुंदर हैं। काका कालेलकर ने भी आदर भाव प्रकट करते हुए, श्रद्धा प्रकट करते हुए इन नदियों को क्या कहा है, लोकमाता।
किंतु माता बनने से पहले यदि हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज है। यानी लेखक ने इनको माता भी बना दिया, बेटियां भी बना दिया और बाद में आगे चल के देखिए और क्या-क्या उपमाएं देते हैं। तो उन्होंने कहा इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज है। और थोड़ा आगे चलिए, इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें, प्रेयसी का अर्थ होता है बच्चों प्रेमिका, जिससे हम प्रेम करते हैं, तो यदि हम इसमें प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा। ममता का एक और भी धागा है जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं, बहन का स्थान। यानी लेखक ने बेटियों, माँ के बाद बेटियां, बेटियों के बाद प्रेयसी और प्रेयसी के बाद कौन सा स्थान दिया, बहन का। तो कितने कवियों ने इन नदियों को बहन का स्थान दिया है। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी। आगे देखो बच्चों, लेखक कहता है थोलिंग तिब्बत की बात है, मन उचट गया था। मन उचटना यानी कि मन उदास होना। तबीयत ढीली थी, सतलज के किनारे जाकर बैठ गया। दोपहर का समय था, पैर लटका दिए पानी में। थोड़ी ही देर में उस प्रगतिशील जल ने असर डाला, तन और मन ताज़ा हो गया तो लगा मैं गुनगुनाने। लेखक जब बहुत उदास थे तो सतलज नदी के किनारे जाकर बैठ गए और उन्होंने अपने पैर जो है उस जल में डाल दिए और उस जल का इतना असर हुआ कि उनकी जो थकान थी वो सारी की सारी दूर हो गई और उनके मन में सतलज के लिए कुछ पंक्तियाँ आई जो देखो कवि ने सतलज नदी के बारे में क्या कहा है। जय हो सतलज बहन तुम्हारी। सतलज नदी को बहन की उपमा दी है। इससे पहले कवि ने नदी को माँ, दादी, मौसी, मामी, प्रेयसी और बेटियां बताया था और इसमें इनको क्या कहा है, इस नदी को बहन। तो हे सतलज बहन तुम्हारी जय हो। लीला अचरज बहन तुम्हारी, तुम्हारी जो लीला है वो अचरज से भरी हुई है। जैसे ही मैंने पैर डाले मेरी थकान सारी दूर हो गई और मेरा मन क्या हो गया, प्रसन्न हो गया। हुआ मुदित मन हटा खुमारी। मुदित का अर्थ होता है बच्चों प्रसन्न, यानी मेरा मन जो है वो प्रसन्न हो गया। हटा खुमारी, खुमारी का अर्थ होता है आलस्य, यानी कि जो मेरा आलस्य था, जो मेरी थकान थी वो सारी चली गई। जाऊं मैं तुम पर बलिहारी, बलिहारी का अर्थ है न्यौछावर होना। मैं तुम पर बलिहारी जाता हूँ, यानी मैं तुम पर न्यौछावर होने के लिए भी तैयार हूँ। तुम बेटी यह बाप हिमालय, यानी सतलज को क्या कहा है, हिमालय की बेटी कहा है और हिमालय जो है वो तुम्हारा पिता है। चिंतित पर चुपचाप हिमालय, हिमालय तुम्हारे बारे में बहुत ही चिंतित है लेकिन वह चुपचाप है। प्रकृति नटी के चित्रित पट पर, नटी कहते हैं बच्चों नाटक की अभिनेत्री। आपने देखा होगा नाटक होते हैं ना, उसमें जो मुख्य भूमिका निभाती है, मुख्य जो अभिनेत्री होती है, उसको यहाँ पर क्या बताया है? प्रकृति। प्रकृति को बताया है अभिनेत्री, यानी कि उस प्रकृति ने बहुत ही चित्रों वाले सुंदर सुंदर वस्त्र, पट का अर्थ होता है वस्त्र, यानी कि उसके जो वस्त्र हैं प्रकृति के, उस पर जो चित्र बने हुए हैं, उन चित्रों में अनुपम, अनुपम यानी जिसकी उपमा न दी जा सके, अनुपम अद्भुत छाप हिमालय। छाप का अर्थ होता है निशान, यानी प्रकृति ने जो वस्त्र पहन रखे हैं उन वस्त्रों में जो हिमालय है उसकी जो छाप है वो बहुत ही अनुपम और अद्भुत है। यानी प्रकृति जो है उसके अंदर जितनी भी नदियां हैं, पहाड़ है और हरियाली है, पेड़ पौधे हैं, इन सबको क्या बताया है? चित्र। ये प्रकृति के क्या है? चित्र हैं। और उस पर जो सबसे सुंदर चित्र अंकित है उसे बताया है हिमालय। यानी हिमालय जो है उस अभिनेत्री के जो वस्त्रों पर चित्र बने हुए हैं उसमें सबसे सुंदर और अद्भुत है। जय हो सतलज बहन तुम्हारी, हे सतलज बहन तुम्हारी जय हो। तो बच्चों, हमने अध्याय पूरा पढ़ लिया है, तो हमें संक्षेप में मैं बता देती हूँ कि लेखक ने इस निबंध में नदियाँ जो हैं उनके महत्व को बताया है और उनके प्रति अपार श्रद्धा और आदर का भाव प्रकट किया है। उन्होंने उसमें माँ, दादी, मौसी, मामी, बहन, बेटियाँ, प्रेमिका सभी को देखा है और नदियों का हमारे जीवन में क्या महत्व है उसका, उसके बारे में भी बताया है। और इसके अलावा हिमालय को जो है नदियों का पिता बताया है, क्योंकि हिमालय की जो बर्फ़ है उसी से रिस रिस करके इनका जन्म होता है और वो छोटी-छोटी धाराओं के रूप में वहाँ से निकलती है। और जब निकलती है तब तो उछलती कूदती विभिन्न स्वरों में, विभिन्न स्वरूपों में आती हैं और जब समतल मैदानों में चली जाती हैं तब उनका स्वरूप जो है बहुत ही अलग होता है, वो वहाँ पर बहुत ही शांत दिखाई देती हैं। तो बच्चों, ये अध्याय हमारा यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में अभ्यास प्रश्नों के साथ मैं आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में हिंदी विषय में बुक वसंत तीन से बस की यात्रा व्यंग्य भाग दो।
आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पार्ट तीन बस की यात्रा पढ़ रही हैं, जो कि व्यंग की विधा में लेखक श्री हरिशंकर परसाई जी के द्वारा लिखा गया है। बच्चों, इस पाठ के पिछले भाग में आप लोगों ने पढ़ा कि लेखक को जबलपुर की ट्रेन पकड़ने जाना था, इसलिए वो एक ऐसी बस में बैठ जाते हैं जो कि बहुत ख़राब हालत में होती है, जिसमें लेखक बैठना नहीं चाहते हैं और बहुत उहापोह की स्थिति के बाद बस की हालत देखने के बाद वो उस बस में बैठते हैं और बैठने के बाद लेखक को क्या-क्या महसूस होता है वह सब उन्होंने व्यंग के रूप में लिखा और आप यह सब पिछले भाग में पढ़ चुके हैं। पिछले भाग में आपने देखा कि बस शुरू हो जाती है, बस स्टार्ट हो जाती है, उसके बाद क्या होता है बच्चों, यह आज हम इस भाग में पढ़ेंगे। चलते हैं बच्चों, शुरू करते हैं। एकाएक बस रुक गई। एकाएक यानी अचानक, यानी बस आठ दस मील ही चली होगी कि अकायक यानी अचानक से बस रुक जाती है। मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। बच्चों, बस बहुत ही अधिक पुरानी थी, इसलिए चलते चलते पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया, यानी पेट्रोल की टंकी टूट गई। और पेट्रोल की टंकी में छेद हो जाता है तो क्या होता है, पेट्रोल टपकने लगता है। ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकालकर उसे बगल में रखा और नली डालकर इंजन में भेजने लगा। बच्चों, जो पुरानी बस होती है उस बस के लिए सब लोग जुगाड़ ही करते हैं, कोई उसकी मरम्मत नहीं करवाता। इसलिए जब पेट्रोल की टंकी में छेद हुआ तो बस के ड्राइवर ने सारा पेट्रोल निकाल लिया बाल्टी में और जो नली थी उससे धीरे-धीरे बाल्टी से पेट्रोल भेजने लगा। और अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे। यानी उस स्थिति को देखकर लेखक के मन में यह बात आ रही थी कि थोड़ी ही देर में जो बस के हिस्सेदार लेखक के साथ यात्रा कर रहे थे वो इंजन को निकाल लेंगे और अपनी गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएंगे और धीरे-धीरे उसको नली से पेट्रोल पिलाएंगे। कैसे पिलाएंगे? जैसे माँ बच्चे के मुंह में दूध की शीशी लगाती है। बच्चों, जो माँ होती है वह अपने बच्चों को बहुत ही प्यार से, बहुत ही दुलार से दूध पिलाती है। तो लेखक को ऐसा लगा हिस्सेदार साहब को देखकर कि हिस्सेदार साहब को अपनी बस से इतना अधिक जुड़ाव है, लगाव है कि वह इंजन को एक छोटे बच्चे की तरह अपनी गोद में रखेंगे और धीरे-धीरे नली से पेट्रोल उसके मुंह में डालेंगे। बस की रफ्तार अब पंद्रह बस बीस मील हो गई थी, यानी धीरे-धीरे बस आगे बढ़ने लगी थी, गति पकड़ने लगी थी। मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था, यानी लेखक को उस बस में बैठकर बहुत डर लग रहा था। लेखक को ऐसा लग रहा था कि यह किसी भी वक्त रुक जाएगी, ब्रेक फेल हो सकता है, स्टीयरिंग टूट सकता है। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे, यानी लेखक को ऐसा लग रहा था कि यह बस कभी भी रुक जाएगी, या तो इसके ब्रेक फेल हो जाएंगे या चलते चलते स्टीयरिंग टूट जाएगा, स्टीयरिंग टूट जाएगा तब भी गाड़ी आगे नहीं बढ़ पाएगी, ब्रेक फेल हो जाएगा तो गाड़ी रुक नहीं पाएगी। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे। चूँकि लेखक शाम को यात्रा कर रहा था, शाम को सूरज छिपने वाला होता है, उस समय हमारी प्रकृति में बहुत शांति होती है और उस समय के जो दृश्य थे वो बहुत सुहावने थे। बच्चों, मध्य प्रदेश में तो वैसे ही बहुत हरियाली है और वहाँ के दृश्य तो वैसे ही बहुत सुंदर लगते हैं। देखते हैं क्या होता है। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे जिन पर पक्षी बैठे थे। मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। जो भी पेड़ आता डर लगता कि इससे बस टकराएगी, वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतजार करता। झील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगाएगी। गोता लगाना यानी डुबकी लगाना। बच्चों, प्रकृति का दृश्य बहुत सुंदर था। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ दिखाई दे रहे थे लेखक को, लेकिन लेखक को बस पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था, इसलिए हर एक पेड़ लेखक को अपने दुश्मन जैसा लग रहा था। उसको ऐसा लग रहा था कि यह बस अब इस पेड़ से टकराएगी, अगर यह निकल गया तो सामने कोई और पेड़ दिखता तो उसे लगता कि बस अब इस पेड़ से तो टकरा ही जाएगी, और इतना कुछ नहीं होता तो जहाँ कहीं उसे झील दिखाई दी तो लेखक को ऐसा लगा कि यह बस तो इस झील में भी गिर सकती है। यानी लेखक बस में बैठ तो गया, लेकिन उसे बस पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। लेखक को ऐसा लग रहा था कि यह अपने, यह उनके गंतव्य स्थल तक बिल्कुल भी नहीं पहुंचाने वाली है। एकाएक फिर बस रुकी, यानी एक बार तो पहले रुक गई, पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया। एकाएक यानी अचानक फिर बस रुकी, यानी वापस दूसरी बार बस रुक रही है बच्चों। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें की। तरकीबें यानी उपाय। उपाय को यहाँ पर हम जुगाड़ भी कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं कि अगर आप पुरानी बस की मरम्मत नहीं कराओगे और उसे सड़क पर चलाओगे तो आप कितने भी उपाय कर लो, कितनी भी उसको शुरू कर लो, वह शुरू नहीं होगी। बस आप जुगाड़ लगाओगे तभी वह चलेगी। तो यहाँ पर जुगाड़ लगा रहे हैं लेकिन फिर भी वह चली नहीं। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया। लेखक को वापस गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन याद आ गया। इस सविनय अवज्ञा आंदोलन में क्या हुआ था कि अंग्रेजों के जितने भी आदेश थे उनको भारतीयों के द्वारा विनय के साथ उनकी अवहेलना की जा रही थी, यानी उन आदेशों को मानना बंद कर दिया जा रहा था। कंपनी के हिस्सेदार कह रहे थे, बस तो फर्स्ट क्लास है जी, यह तो इत्तफाक की बात है। इत्तफाक यानी संयोग की बात। बस की हालत आप लोगों ने भी देखी, लेखक ने भी आपको बताई कि कितनी वयोवृद्ध थी, कितनी बुरी हालात में थी वह।
फिर भी जो हिस्सेदार साहब थे वह क्या कह रहे हैं कि बस तो फ़र्स्ट क्लास है, यानी एकदम बढ़िया है, एकदम ओके है। यह तो संयोग की बात है कि आज खराब हो गई। बच्चों, जो हर हिस्सेदार होता है वह ऐसा ही कहता है, क्योंकि किसी भी बस में रोज़ाना एक जैसी सवारियाँ तो बैठती नहीं है, किसी को क्या पता कि यह बस रोज़ ही खराब होती है। इसलिए अपने बस की प्रशंसा करते हुए यहाँ पर हिस्सेदार साहब ने क्या कहा, बस तो फ़र्स्ट क्लास है, यह तो इत्तेफाक यानी संयोग की बात है कि आज अचानक खराब हो गई। क्षीण चांदनी में वृक्षों की छाया के नीचे वह बड़ी दयनीय लग रही थी। क्षीण यानी कमज़ोर चांदनी में, कम चांदनी में जब लेखक ने उतरकर देखा तो उस उस बस के दृश्य का वर्णन करते हुए कह रहे हैं कि कमज़ोर चांदनी थी, हल्की चांदनी थी। उस चांदनी के में वृक्षों की छाया के नीचे जब वह बस खड़ी थी तब ऐसी लग रही थी, कैसी लग रही थी? बड़ी दयनीय यानी दया करने के योग्य लग रही थी। लगता जैसे कोई वृद्धा थक कर बैठ गई हो। हम वृद्धा किसे कहते हैं? बुजुर्ग महिला को, बुजुर्ग व्यक्ति को। तो उस बस, जो बस रुकी हुई थी पेड़ों की छाया में, वह ऐसी लग रही थी कि कोई बुजुर्ग महिला चलने के कारण बहुत ही अधिक थक गई हो और थकने के बाद परेशान होकर एक जगह बैठ गई हो। हमें ग्लानि हो रही थी, ग्लानि यानी अपने आप पर शर्म महसूस हो रही थी। क्यों महसूस हो रही थी? कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। वह बस बहुत बुजुर्ग थी। जब वह बस उनको वृद्धा जैसी नज़र आई जो कि थक गई है, उसको देखकर लेखक के मन में बहुत ही अधिक ग्लानि आई, बहुत ही अधिक अपने आप पर शर्म महसूस हुई कि हमें इस बस में नहीं बैठना चाहिए था। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इस बियावान में हमें इसकी अंत्येष्टि करनी पड़ेगी। बियावान यानी जंगल में, जो सुनसान जंगल होता है उसको बियावान कहते हैं। अंत्येष्टि यानी अंतिम क्रिया या दाह कर्म करना पड़ेगा। लेखक को ऐसा लगा कि अगर यह बस यहीं ख़त्म हो गई, मान लो जैसे वो वृद्धा है, बस रूपी वृद्धा है, उसका प्राणांत अगर यहीं हो जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो हमें घने जंगल में इसकी क्रिया करनी पड़ेगी, दाह क्रिया करनी पड़ेगी, यानी इसको यहीं छोड़कर जाना पड़ेगा। हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा। बस आगे चली, उसकी चाल और कम हो गई। बच्चों, बस पहले ही बहुत धीरे धीरे चल रही थी और अब की बार खराब होने के बाद जब वह सुधारी गई तो बहुत ही अधिक धीमी गति से चलने लगी थी।
धीरे धीरे वृद्धा की आँखों की ज्योति जाने लगी। बच्चों, यहाँ पर वृद्धा यानी हमारे बस की बात की जा रही है। पहले तो उसकी रफ्तार कम हो गई और धीरे धीरे उसके आँखों की ज्योति। बच्चों, हमारी कितनी आँखें होती है? दो। ऐसे ही बस की जो हेडलाइट होती है वह भी दो होती है। तो धीरे धीरे उस बस रूपी बस रूपी वृद्धा की आँखों की ज्योति जाने लगी, यानी हेडलाइट धीरे धीरे कम हो गई। पहले झपझप कर रही थी, अब झपझप करते करते धीरे धीरे कम होती जा रही थी, यानी बंद होने वाली थी। चांदनी में रास्ता टटोलकर वह रेंग रही थी। रात चांदनी थी, इसलिए लाइट बंद होने के बाद धीरे धीरे रास्ते को टटोलकर उस पर चल रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे पर निकल जाती और कहती, निकल जाओ बेटी, अपनी तो वह उम्र ही नहीं रही। और फिर क्या होता, चूँकि उसमें हेडलाइट नहीं जल रही थी तो सामने से उसको कोई भी गाड़ी दिखाई देती तो वह धीरे से एक तरफ खड़ी हो जाती और उस वाहन को निकलने देती। क्या सोचती, क्या कहती सामने वाले वाहन से कि बेटा या बेटी तुम निकल जाओ, अब तो हमारी तेज गति से निकलने की उम्र नहीं रही, यानी कि मैं बहुत अधिक पुरानी हो चुकी हूँ, बहुत ही अधिक बुजुर्ग हो चुकी हूँ। एक पुलिया के ऊपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया। बच्चों देखिए, तीसरी बार क्या हुआ। पहली बार तो पेट्रोल के इंजन में छेद हो गया था, पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया था। दूसरी बार बस चलते चलते रुक गई थी। तीसरी बार एक टायर फिस करके बैठ गया, यानी टायर पंक्चर हो गया। वह बहुत जोर से हिलकर थम गई। जब पंक्चर होता है तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है, तो वह पुरानी थी, जोर से हिली और थमकर बैठ गई। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाले में गिर जाती। पास में सड़क के नाला भी था, अगर वह तेज गति से चल रही थी तो वह सीधी नाले में ही गिर जाती। और मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। बच्चों, अभी तक तो लेखक बस की तरफ देख रहा था, अब लेखक को उस बस के हिस्सेदार साहब को देखकर भी श्रद्धा का भाव आ रहा था। क्यों आ रहा था कि वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली में लेकर इसी बस से सफ़र कर रहे हैं। क्यों श्रद्धा आई कि हिस्सेदार साहब को अपनी बस की हालत के बारे में पूरा पता है और यह भी पता है कि उसके टायर भी जवाब दे चुके हैं, कहीं भी पंक्चर हो सकते हैं, कहीं भी उनकी जान पर जोखिम आ सकता है। इतना सब पता होने के बाद भी वह इस बस में यात्रा कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। उत्सर्ग यानी त्याग की, दुर्लभ यानी आसानी से नहीं मिलने वाली। सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहें पसारे उसका इंतजार करते, कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदला। देखिए बच्चों कितना अच्छा व्यंग किया है। आप लोगों को भी पढ़कर बहुत अधिक हँसी आ रही होगी, साथ में समस्याएँ भी आपके सामने नजर आ रही होगी। तो क्या हुआ, इसमें लेखक को हिस्सेदार साहब की तरफ देखकर बहुत अधिक श्रद्धा का भाव आया और वह यह सोचने लगा कि इसमें जितना उत्सर्ग करने की भावना है, यानी अपने प्राणों की बाजी लगाने की भावना है, ऐसी भावना तो मिलना बहुत ही मुश्किल है। क्यों मुश्किल है कि उसको पता है अपने बस की हालत कितनी अधिक खराब है, फिर भी वह अपने प्राणों की बाजी लगाकर इस बस में यात्रा कर रहा है। लेखक कह रहे हैं इसे तो आंदोलन के समय, किसी क्रांतिकारी आंदोलन के समय नेता होना चाहिए था, ताकि वह क्या करता, वह अपने साहस और बलिदान भावना का पूरा उपयोग कर देता। अगर मान लो यह बस उछलकर नाले में गिर जाती, नाले में गिर जाती यानी किसी प्रकार की दुर्घटना हो जाती। जब बच्चों दुर्घटना होती है तो लोग बाग की मृत्यु भी हो जाती है, और इसलिए लेखक कह रहे हैं कि बस उछलकर अगर नाले में गिर जाती, यह भी मर जाते, हम भी मर जाते, तो ऊपर से जो देवता है ऐसे व्यक्ति का बाहें पसार कर यानी हाथ फैलाकर स्वागत करते और क्या कहते, देखिए महान व्यक्ति आ रहा है जिसने एक टायर के लिए अपने प्राण दे दिए, यानी उसे अपने प्राण टायर से बहुत अधिक कम लगे, यानी टायर का मूल्य उसके लिए बहुत ही अधिक था। अपनी बस का टायर उसने नहीं बदला, चाहे उसे अपने प्राण देने पड़े, प्राणों का त्याग करना पड़े। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चली, यानी दूसरा टायर लगाया बच्चों, वह भी कैसा लगाया, घिसा हुआ। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या कहीं भी कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ ही दी थी। जब बच्चों दूसरा घिसा हुआ टायर लगाया तो लेखक के मन में भाव आ रहे थे कि यह टायर भी किसी भी वक्त पंक्चर हो सकता है, कहीं भी कोई दुर्घटना हो सकती है, क्या पता हमारे प्राण भी इस दुर्घटना में चले जाएं। इसलिए लेखक ने वक्त पर पन्ना पहुंचने की उम्मीद तो छोड़ ही दी थी, साथ में कहीं भी पहुंचने की उम्मीद लेखक छोड़ चुका था। यानी उसको ऐसा लग रहा था पता नहीं इस बस से हम कहाँ पहुंचेंगे, कहाँ जाएंगे।
लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है। यानी बस इतनी धीमी गति से चल रही थी, इतनी मंथर गति से चल रही थी बार बार ख़राब हो रही थी तो उसे ऐसा लग रहा था कि अब तो ज़िंदगी हमें बस में ही गुजारनी है और इससे सीधे उस लोक को प्रयाण कर जाना है। उस लोक यानी परलोक को प्रयाण यानी प्रस्थान कर जाना है, यानी हम इस बस से हम मृत्यु को भी प्राप्त हो सकते हैं। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गए। जब लेखक को लगा कि भाई अब हम सतना भी समय पे नहीं पहुंच सकते, सतना क्या हम कहीं भी नहीं पहुंच सकते, सीधे दूसरे लोक पर पहुंचेंगे, तो लेखक की जो सारी चिंताएं थी, सारी बेताबी थी, वह खत्म हो गई। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। इत्मीनान यानी बहुत ही शांति से घर की तरह उसमें बैठ गए, यानी जो होगा वह देखा जाएगा। चिंता जाती रही, हंसी मजाक चालू हो गया। यानी अब तक तो लेखक को चिंता हो रही थी, लेकिन अब लेखक ने चिंता करना बंद कर दिया और हंसी मजाक चालू हो गई थी। यानी दोस्त, उनके जो दोस्त आपस में बैठे थे, उन्होंने हंसी मजाक करना चालू कर दिया था। बच्चों, आज आपने मेरे साथ बस की यात्रा पाठ पढ़ा और इसका दूसरा भाग पढ़ा, जिसमें आपने देखा कि लेखक लेखक ने बस की यात्रा करने का निर्णय लिया और यह बस तीन बार ख़राब हो चुकी है। तीन बार ख़राब होने के बाद भी अपने गंतव्य स्थल तक लेखक नहीं पहुंच पाया है। बच्चों, आपने इस पाठ में व्यंग देखे कि लेखक ने कितने अच्छे तरीके से व्यंग के माध्यम से प्राइवेट बस मालिकों पर व्यंग किया है, किस तरह वो मुनाफा कमाने के लिए पुरानी बसों को सड़क पर चला देते हैं, जिससे किसी भी समय असमय दुर्घटना होने की संभावना बनी रहती है। बच्चों, आज आपने मेरे साथ यह पाठ पढ़ा और आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। बच्चों, इस पाठ के अगले भाग में हम इस पाठ पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार बच्चों।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियां निबंध व कक्षा आठ में हिंदी विषय में बुक बसंत तीन से बस की यात्रा व्यंग्य भाग दो। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी सन्निकट मान अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भाग अट्ठारह, कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियां, भाषा की बात व कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में बुक हनी ड्यू से glimpses of the past working with the text भाग नौ।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.